दोस्तों की कहानियां अक्सर दिल को छू लेने वाली होती हैं और ऐसी ही एक कहानी है दो दोस्तों, राहुल और अजय की। राहुल और अजय बचपन के दोस्त थे। वे एक ही मोहल्ले में रहते थे और एक ही स्कूल में पढ़ते थे। उनकी दोस्ती इतनी गहरी थी कि लोग उनकी मिसाल दिया करते थे। दोनों ने साथ में खेलना, पढ़ाई करना और कई शरारतें करना सब कुछ मिलकर किया। समय बीतता गया और दोनों ने स्कूल की पढ़ाई पूरी कर ली। राहुल ने इंजीनियरिंग करने का फैसला किया और अजय ने मेडिकल फील्ड में जाने का सोचा। उनकी राहें भले ही अलग हो गईं, लेकिन उनकी दोस्ती में कभी कोई कमी नहीं आई। वे अक्सर फोन पर बातें करते, छुट्टियों में मिलते और अपनी जिंदगी की हर छोटी बड़ी बात एक दूसरे से साझा करते। एक दिन अजय को एक गंभीर बीमारी का पता चला। यह सुनकर राहुल बहुत परेशान हो गया। उसने अजय का हर संभव इलाज करवाने का फैसला किया। राहुल ने अपने इंजीनियरिंग के प्रोजेक्ट से ब्रेक लिया और अजय की देखभाल में जुट गया। उसने अजय के परिवार की भी हर संभव मदद की। अजय की बीमारी का इलाज लंबा था, लेकिन राहुल ने कभी हार नहीं मानी। उसकी मेहनत और अजय के आत्मविश्वास ने मिलकर चमत्कार कर दिया। कुछ महीनों के इलाज के बाद अजय पूरी तरह से ठीक हो गया। इस कठिन समय ने उनकी दोस्ती को और भी मजबूत बना दिया। अजय ने राहुल से कहा, तुम्हारे जैसा दोस्त पाकर मैं खुद को बहुत खुशनसीब मानता हूं। राहुल मुस्कुराते हुए बोला, दोस्ती का यही तो मतलब है।